बात अगर की जाए स्रीनगर के सबसे टॉप थीम बेसिट रस्टोरांट की तो उन में से ये रस्टोरांट सबसे पहले नमबर पे आएगा टाइटल से आपको पता चल ही गया होगा मैं बात कर रहा हूँ मरीन डाइन की जो की लोकेटिड है जवाद नगर स्रीनगर में तो आज दा फूरीचस का आपको लेकर आया है मरीन डाइन आपको दिखाने इस रस्टोरांट का फूड एम्बियन्स तो वेलकम टो दा फूरीचस का उमीद है आप सब ठीक होंगे अच्छे से होंगे और एकदम मज़े में होंगे इस रस्टोरांट में एंटर करते ही आपको यह बहुती ब्यूटिफल सा विव देखने को मिलेगा यह एक थीम बेस्ट रस्टोरांट है और यहां आपको मरीन थीम देखने को मिलेगी जाहे यहां की वालर्स पे सिटून्स हो या वालर्स पे बने सी क्रियेचर्स यहां की सीलिंग और यहां की सिटिंग एरेजमेंट भी सारी मरीन थीम पे बेस्ट है जो कि काफी अट्रैक्टू है और एक बात जो मुझे इस रस्टोरांट की पसंद आई वो यहां की स्टाफ की हॉस्पिटल्टी है यहां का स्टाफ बहुत ही कॉर्डिल है यहां आपको डिफरन टाइपस ऑफ एक्जॉर्टिक फिशेज भी देखने को मिलेगी ओवरॉल एम्बियंस की बात करें तो यहां का एम्बियंस बहुत ही ज्यादा ब्यूटिफुल और बहुत ही ऐलेगेंट है बात करें यहां के मैनू की तो इस रस्टोन का मैनू काफी डावर्स है और हमने भी अपनी कुछ फेवरिट डिशिस मंगवाई जिसमें पहले हमने ओरर किया हनी चली चिकन हनी चली चिकन की बात करें तो यह दिखने में काफी टेंटिंग लग रहा था और इसकी प्रेजेंटेशन भी बहुत ही ब्यूटिफुल है टेस्ट की बात करें तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया था मैंने चिकन की ऐसी टेस्टी डिश शायद ही कभी खाई हो और ये डिश में हाइली रिकमेंट करूँगा यहां की इसमें हनी की स्वीटनेस और चिलीज का स्पैसी फिलेवर का परफेक्ट बैलन्स है चिकन के चंक्स को मुँँ में रखते ही आपके मुँँ में फिलेवर का बलास्ट आएगा नेक्स्ट डिश जो हमने इस रेस्टोरंट में आउडर की वो है यहां की स्पैशल मतन कबाब कांती और मतन कबाब कांती के साथ हमने ये नान भी आउडर किये मतन कबाब कांती के प्रेजेंटेशन के बात करें तो इसकी प्रेजेंटेशन वाकई बहुती अच्छी थी और जो नान हमें सर्व किये गए वो भी दिखने में काफी अच्छे लग रहे थे फूड की कॉल्टी की बात करे तो जो हमें कबाब कांती सर्व किये गए वो काफी फ्रेश थी बात करें कबाब कांती के टेश्टे की तो जो कबाब हमें सर्व किये गए वो काफी टेश्टे थे और नान के साथ कबाब कांती खाने का एक अलगी मज़ा आता है कबाब कांती में जो एपियाज और कैपसिकम डाले गए थे उससे कबाब कांती का टेस्ट काफी एनहेंस हो रहा था ओवराल टेस्ट की बात करें तो कबाब कांती काफी टेस्टी थी लास्ट में हमने यहां का स्पेशल वैनिला शेक और किया वैनिला शेक की बात करें तो यह टेस्ट में काफी अच्छा था यहां हमने फूट बहुती ज़्यादा एंजॉय किया और यहां का फूट बहुती टेस्टी है मैं यह प्लेस आपको हाइले रिकमेंट करूंगा आप यहां पे एक बड़ी ज़रूर आईए और इस एम्बियंस में खाने का लुटफ ज़रूर उठाएए तो इस वीडियो में आज के लिए हम इतना ही रखते हैं उमीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शियर कीजे और इस चैनल को सबस्क्राइब कीजे अपना खयार रखिए अल्लाहाफिज